नमस्कार दोस्तों, medicine Reviews में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा Blyferose XT टैबलेट का रिव्यू। दोस्तों, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का यह प्रोडक्ट है जो कि तीन कंटेंट से बना हुआ है, फेरस एस्कॉर्बेट, फोलिक एसिड और जिंक सल्फेट। दोस्तों, ब्लाइनर्स फार्मास्यूटिकल का ये बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का प्रोडक्ट है जिसकी कॉस्ट सिर्फ डेढ़ सौ रुपये, वन फिफ्टी रुपीज में आपको ये प्रोडक्ट मिलेगा। अब जान लेते हैं इसके यूजेस क्या है। दोस्तों, ये आयरन डिफिशियंसी anemia ka ilaj करता है। अगर आप आयरन का लो इंटेक करते हो, आपके भोजन में आयरन की कमी है या आयरन आपको नहीं मिल रहा है, तो आयरन की कमी को ये पूरा करेगा। दोस्तों, बहुत सारी महिलाएं हेवी मेंस्ट्रुअल पीरियड के कारण परेशान रहती है। ज़्यादा पीरियड हेवी होने के कारण ज़्यादा ब्लड लॉस होता है। ऐसे कंडीशन में उन्हें ये टैबलेट लेनी चाहिए। जो भी महिलाएं या फिर पुरुष मिट्टी खाते हैं या फिर उन्हें हुक वर्म इन्फेस्टेशन है, जिनके कारण खून की कमी हमेशा रहती है, ऐसी कंडीशन में आप ये टैबलेट ले सकते हैं। अगर आपको पेप्टिक अल्सर है, बवासीर है, बवासीर के कारण जो खूनी बवासीर के कारण ज़्यादा खून लॉस होता है, ब्लड लॉस होता है, उसका इलाज करने के लिए बहुत ही फायदेमंद ऐसी ये टैबलेट है। वीकनेस दूर करने के लिए ये बहुत ही फायदेमंद है। इतना ही नहीं, पोस्ट ऑपरेटिव या फिर पोस्ट ट्रॉमेटिक या फिर किसी एक्सीडेंट के कारण अगर आपका ब्लड लॉस होता है तो ये लॉस भर के देगा ये। दोस्तों, nutritional deficiency ferrous ascorbate, folic acid और जिंक सल्फेट दूर करेगा। ये इम्यूनिटी भी प्रदान करेगा। ये देखिए, मैंने कहा है ये टैबलेट है, ये कैप्सूल नहीं है। इसका रीजन बोलता हूँ कि कैप्सूल को थोड़ी सी जेलेटिन, जेलेटिन की नॉसेंस स्मेल होती है, इसके कारण ज़्यादातर महिलाएं इस्तेमाल नहीं करती कैप्सूल, इसलिए ये टैबलेट है, इसको कोई भी नॉसेंस ऐसी स्मेल नहीं है जिससे लेने में असहजता प्राप्त हो। अब मैं आपको बहुत सारी रोचक सी बातें बनाने बताने वाला हूँ। देखिए, आरबीसी जो होती है ये 120 दिनों के बाद मरती है, फिर से दूसरी तैयार होती है। अगर आपको आयरन की कमी है, जिंक की कमी है या फिर फोलिक एसिड की कमी है, तो ये आरबीसी ठीक से फॉर्म नहीं होंगे और आपको ज़्यादा वीकनेस होगा, आप एनीमिया के शिकार होंगे। इसलिए मैं कहता हूँ इस टैबलेट का इस्तेमाल कीजिए और ये सारी बीमारियों से दूर रहिए। ये वीकनेस को दूर कर देता है। अगर आप ज़्यादा चाय पीते हो तो ध्यान रखना, चाय के कारण आयरन एब्जॉर्प्शन नहीं होता है और आयरन एब्जॉर्ब नहीं हुआ तो आपके बॉडी में आयरन की डिफिशियंसी होगी। दूध वाले चाय को अभी तुरंत बंद कर लेना और ये टैबलेट का स्वीकार कर लेना, बहुत तो फायदा होने वाला है। अब जान लेते इसका साइड इफेक्ट। कुछ लोगों को मतली होती है, कोई बात नहीं, मतली रोकने वाली गोली खा लेना, रोज एक गोली खा लेना, ये बहुत फायदा होने वाला है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।